वैसे कुछ महीनों पहले की बात करूं तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में आने वाले बेस्ट टैबलेट्स की वीडियो मैं बना चुका हूं, बट अभी मार्केट में दो तीन नए टैबलेट्स आए हैं and trust me guys, these are game changing tablets under twenty thousand rupees budget, because in tablets में आप अच्छी खासी गेमिंग तक कर सकते हो। बाकी तो अगर आपको work from home, online classes या मल्टीमीडिया कंजप्शन जिस भी काम के लिए टैबलेट चाहिए एंड आपका बजट बीस हजार रुपए है ना, देन आज की इस वीडियो में टॉप फाइव बेस्ट ऑप्शन बताने वाला हूँ। वैसे सभी टैबलेट्स का best discounted buying link description में डाल दिया है मैंने, लेकिन मेक श्योर वीडियो को पूरा जरूर देख लेना सो दैट आपको पता लग जाए कौन सा टैबलेट किसके लिए बेस्ट है। बाकी तो गाइस अगर आप द टेक फ्रीक पे नए हो then hit that subscribe button, बगल वाले बेल आइकन को भी दबा दो। बाकी गाइस चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। इस वीडियो में एट नंबर फाइव आता है Samsung Galaxy Tab A8, जो कि इसी साल लॉन्च हुआ है। अभी ये जो टैबलेट है ना, नंबर फाइव पे रखने का इसका सबसे बड़ा रीजन है डिस्प्ले। वैसे तो आपको 10.5 इंच की एक वुक्स का डिस्प्ले मिलेगी, जिसको अपन 2K डिस्प्ले कह सकते हैं, फुल एचडी प्लस डिस्प्ले है ये, बट ये एक टीएफटी पैनल वाला डिस्प्ले। इसके अलावा इसमें आपको एंड्रॉइड 11 मिल जाता है, क्वाड स्पीकर्स हैं विद डॉल्बी एटमॉस। सैमसंग के जो क्वाड स्पीकर्स है ना, ये डेफिनेटली काफी ज्यादा लाउड है। इसके अलावा इसमें आपको 8 मेगापिक्सल का primary camera with 5 megapixels front camera, जिससे आप ऑनलाइन क्लासेस वगैरह ले सकते हो। अराउंड 7040 एमएच की battery with 15 watt fast charging. इसके अलावा जो वेरिएंट मैंने सेलेक्ट किया है उसमें आपको चार जीबी की रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। ये जो टैबलेट है Unisoc T six one eight processor के साथ आता है, जो कि अगर आप स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू से कंपेयर करो then around twenty thirty percent better है उससे, उससे थोड़ी बहुत अच्छी गेमिंग करा देता है ये। अब ओवरऑल ये टैबलेट काफी ज्यादा सही है अगर आप बीस हजार रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हो एंड सैमसंग जैसे ब्रांड की तरफ से चाहते हो। मेनली सैमसंग का जो टैबलेट है सैमसंग यूआई की वजह से लोग लेना पसंद करते हैं। वैसे तो ये टैबलेट काफी ज्यादा अच्छा है, लेकिन अगर आपको अपने पैसे की वैल्यू चाहिए देन वीडियो को एंड तक जरूर देखना। ये वाला tablet around twenty thousand rupees का आपको ऑन Amazon मिल जाता है। गाइस अगला टैबलेट आता है Lenovo Tab K10, जो कि आपको 10.3 इंच का एक फुल एचडी डिस्प्ले देता है, 400 निट्स की brightness, four GB RAM and sixty four GB ROM वाला वेरिएंट मैंने सेलेक्ट किया है। इसके अलावा यहाँ पर आपको डुअल स्पीकर्स मिलते हैं। स्पीकर्स इतने ज्यादा लाउड नहीं है, वैसे डॉल्बी ऑडियो है, डुअल माइक्रोफोन्स मिल जाएंगे, 8 मेगापिक्सल्स का आपको प्राइमरी कैमरा मिलेगा एंड 5 मेगापिक्सल्स का आपको फ्रंट कैमरा मिलता है। अराउंड 7500 एमएच की बैटरी, एंड्रॉइड 11 एंड जो प्रोसेसर है वो आपको मीडियाटेक का हीलियो पी ट्वेंटी टू टी मिलता है, which is an octa core processor. अब ये टैबलेट भी काफी बेहतर है, बट अगर आपका बजट पंद्रह हजार था एंड आप उसको खींच के सत्रह अट्ठारह हजार तक लेके आए हो, वहां तक ये टैबलेट सीमित है। अराउंड एटीन थाउजेंड रुपीज में मिल जाता है ये ऑन Amazon, जहां पे आपको वाईफाई के साथ एलटीई का सपोर्ट भी मिलेगा। मतलब आप इसमें सिम लगा के डेटा तो चला ही सकते हो, साथ में आपको कॉलिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। अब ओवरऑल गाइज मैं बात करूँ ना तो केवल वो लोग लो जिसका बजट पंद्रह सोलह सत्रह हजार रुपए है। बाकी तो गाइज ओवरऑल काफी ज्यादा अच्छे डिसेंट बिल्ड में आता है। वैसे हाँ, ये टैबलेट मेरी last video best tablet under fifteen thousand rupees की लिस्ट में भी था।
Guys here comes number three जो कि आपको नोकिया का Tab T20 मिलता है। अभी नोकिया ने कुछ ही समय पहले लॉन्च किया है एंड काफी ज्यादा लोग इसको पसंद कर रहे हैं because of its display. यहाँ पर भी आपको 10.3 इंच का डिस्प्ले मिलता है, बट वो एक 2K display मिल जाता है। 8 मेगापिक्सल्स का primary camera with 5 megapixels front camera इस tablet में आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा बैटरी भी अच्छी खासी मिलती है, अराउंड 8200 mAh की, एंड्रॉइड 11 मिल जाता है एंड प्रोसेसर इसमें आपको यूनिसॉक का T610 मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से बीस हजार रुपए के हिसाब से इतना ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर नहीं है। हाँ, आपका छोटा मोटा काम चल जाएगा, बट ये tablet पता है परफॉर्मेंस के मामले में काफी अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है, किसी भी तरह का कोई भी कस्टम यूआई नहीं मिलता, सो that जो इन ऐप एक्सपीरियंस है ना वो काफी ज्यादा फास्ट है। तो आप एप्स वगैरह खोलोगे, कुछ भी काम करोगे ना, काफी ज्यादा फास्ट होने वाला है। एंड इसका डिजाइन भी थोड़ा सा आपको यूनिक मिलता है, काफी ज्यादा राउंड एजेस में आता है। वैसे मेटल बॉडी है। स्पीकर्स की बात करूं तो इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं। बाकी four GB RAM and sixty four GB ROM वाला WiFi plus four G variant आपको eighteen to eighteen thousand five hundred rupees के आसपास मिलता है। एंड यस, इस बजट के हिसाब से ठीक है। Guys, here comes number two, which is Realme Pad. Guys, Realme का ये tablet 15,000 Rupees से लेके 20,000 Rupees में काफी ज्यादा अच्छी वैल्यू देता है आपको। चाहे मैं बात कर लूं प्रोसेसिंग की, चाहे मैं बात करूं रैम एंड स्टोरेज की, या फिर मैं बात कर लूं कैमरा की, ऑल्सो मैं बात करूं डिस्प्ले की। देखो, इसमें आपको 10.4 इंचेस का एक वुक्स का प्लस डिस्प्ले मिलता है, जो कि काफी ज्यादा ब्राइट है। 8 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा एंड 8 मेगापिक्सल्स का ही फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा। एंड्रॉइड 11 मिलेगा। बैटरी इसमें 7100 mAh की मिलती है, बट ये 18 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। यहाँ पर आपको डुअल सिम का सपोर्ट मिलेगा विद वॉइस कॉल, तो आप वॉइस कॉल करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, दो सिम डाल सकते हो। अब यहाँ पर आपको प्रोसेसर भी मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी मिलता है, जो कि 12 से पंद्रह हजार रुपए के फोन्स में आता है एंड ये एक गेमिंग प्रोसेसर है, तो आप इसमें गेमिंग वगैरह भी कर सकते हो। अब अगर आप इसको कंपेयर करो नोकिया एंड सैमसंग से, तो इसमें आपको मच बेटर डिस्प्ले मिलती है एंड साउंड भी इसका काफी लाउड है। वैसे स्टीरियो साउंड है बट आपका काम चला देता है। सो गाइस, चाहे आपको ऑनलाइन क्लासेस लेनी है, कोई ऑफिस रिलेटेड काम करना है या गेमिंग वगैरह करनी है, ऑल दो मल्टीमीडिया कंजप्शन करना है, Realme Tab is one of the best option under twenty thousand rupees. वैसे इसका प्राइस अट्ठारह हजार रुपए है ऑन फ्लिपकार्ट। बाकी लेटेस्ट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। सो गाइज, अभी एट नंबर वन जो tablet मैं आपको बताने वाला हूं ना, ट्रस्ट मी गाइज, ये tablet इन सभी से बेस्ट है। एक दो चीजों की अगर अपन बात ना करें then well, ये tablet आपको मिलता है Motorola का Tab G70. सबसे पहली चीज, इसमें आपको एक 11 इंच का 2K display मिलता है, which is an IPS display and काफी ज्यादा ब्राइट है। 13 मेगापिक्सल्स का आपको प्राइमरी कैमरा मिलेगा एंड 8 मेगापिक्सल्स का आपको फ्रंट कैमरा मिलता है। सो इस बजट के हिसाब से कैमरा में काफी आगे। बैटरी आपको 7700 mAh की मिलती है, बट ये 20 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। इसके अलावा इसमें आपको एक गेमिंग प्रोसेसर मिलता है which is MediaTek Helio G90T। अब ये जो प्रोसेसर है ना, एक गेमिंग प्रोसेसर है, आप इसमें अच्छी खासी गेमिंग इजीली कर सकते हो। आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि आपने कोई मिड रेंज का गेमिंग फोन खरीदा है। बाकी ये सिंगल सिम के साथ आता है एंड वॉइस कॉल सपोर्टेड है, आप वॉइस कॉल्स कर सकते हो। इसमें चार जीबी रैम एंड चौसठ जीबी रोम वाला वेरिएंट आपको इक्कीस हजार पांच सौ रुपए का मिल जाता है एंड ऑफर्स वगैरह लगा के आपको अराउंड बीस हज़ार तक पड़ जाएगा। वैसे प्राइजेस अभी थोड़े फ्लक्चुएट हो रहे हैं क्योंकि ये लेटेस्ट ही रिलीज़ हुआ है। स्पीकर की बात करूँ ना तो इसमें भी आपको क्वाड स्पीकर्स मिलते हैं विद डॉल्बी एटमोस। अब गाइस ओवरऑल अपन बात करें, अगर आपको कोई वैल्यू फॉर मनी चीज़ चाहिए then Motorola tab G seventy के साथ आप जा सकते हो। एक लेटेस्ट tablet है एंड आपको सबसे ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देता है। बट अगर आपका बजट इतना ज़्यादा नहीं है लाइक बीस हज़ार बोल के मैं आपको इक्कीस हज़ार का टैब बता रहा हूँ, आपका बजट थोड़ा सा कम है देन अट्ठारह हज़ार रुपए में Realme Pad is another great option. Nokia T twenty वो लोग ले सकते हैं जिनको स्टॉक एंड्रॉइड चाहिए एंड अगर आपको मल्टीमीडिया एंड स्टाइलस वाले काम के लिए कोई सबसे अच्छा tablet चाहिए then Samsung Galaxy Tab A eight काफ़ी अच्छा है। लेनोवो वाला वो लोग कंसिडर करो जिनका बजट कम है। ओवरऑल गाइस पाँचों ही टैबलेट्स अच्छे हैं। अगर आप गेमिंग के लिए कोई tablet ढूंढ रहे हो, Motorola, रियलमी, इन दोनों में से कोई ले सकते हो। बाकी तो गाइस आपको सारी समझ है ही। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है देन लाइक करना, नीचे कमेंट्स में को बताओ इनमें से कौन सा tablet आप लेने वाले हो, कौन सा ऑलरेडी ले चुके हो। बाकी तो गाइस मैं आपसे मिलूँगा जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।